अब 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 आप अब आप देखरें अब आपको बताऊंगा लिफ्टिंग अफ कॉर्पेट विल का सेकेंड इंपोर्टेंट केस लो देखते हैं वो कौन सा था लिफ्टिंग और कॉर्पेट विल इसका सेकेंड इंपोर्टेंट केस लो नाम है किसका दिंशा मैंट जी पैटिंट यह हमारा केस है तो काफी इंपोर्टेंट है और दिंशा मैं रखजी इस केस में क्या होता सर दिंशा नाम का एक परसंथा दिंशा नाम का एक परसंथा वो काफी रिश्ट था वेल्दी मैं काफी रिश्ट इसने चार कंपनी इंकॉर्पेट करें क्या डिश्ट एक पोर कंपनी कंपनी नंबर 1,2,3,4 चार कंपनी क्या करें इंकॉर्पेट अब खास बात क्या थी इन चार कंपनीज की इन्होंने कभी ना ही कोई बिजनेस करा नो बिजनेस ना ही कोई बिजनेस करा और ना ही इसकी कोई कैपिटल थीम नो पिजनेस ना ही बिजनेस ना ही कि आखिए पिए आखिए आखिए बिजनेस थीम इसके कोई बिजनेस था और नहीं कोई इसकी कैपिटल टी इंवेस्टमेंट करी थी बस जो मिस्टर डी ने करी ते अभी चार कंपनी जो है यह इन्वेस्ट करती है कि इन्वेस्टमेंट करती है कि इन्वेस्टमेंट के रिटेन में कंपनी को मिलते हैं डिविडेंड और रिटेंड रिटेंड को हम यहां बोल सकते हैं तिरे से इंट्रेस्ट कम्पनी को डिविडेंड इंट्रेस्ट मिलते हैं अब क्या रेता है जो यह इंट्रेस्ट मिलता है कंपनी को कक्व्हक्य के एककॉंट में जाते हैं पीठ और क्प्सक्राय संब्सक्राइबूं , इसका सब्सक्राइब जदें जब उसे फिरफ पने के लोन में सारी हों कुм्त ने करती थी इसको i visão लह लेता दा के लोन लेने के भाद किछा माई कभ्यस पेमेट करो आधा लोन का अब बात का की अब बात आती है ठेक्स पे घरनी की एक् def mermaid यह मना कर देता है जाता है मैं आपना दिनसर वो यह रेजन देता है कि मैंने चार कंप्रेंं कोर्परेट करें तो और मैं एक अलग-अलग सेपरेट परसेलीटी हैं सेपरेट लिगल एंटिटी का कंशेप यह लाता है दिन से मैनिक जी बट कोड के लिए नहीं आपकोई कंपणी जो है एचार नहीं कोई बिजनिस करती और इसमें इंवेस्टमेंट जो हैं वो सिर्फ जो company कर रहे हैं आपके नाम पर उसका जो इंट्रस्टे व्यूगी मिल रहा है वह सब company account में जा रहा है हम मान रहे हैं but company Кेs account में जो जा रहा है उससे आप a feather loan ले रहे हूँ ठीक है चलो आपकी इस बात भी मान ले कि अप liquidity, आप लूझ ले कि यूंसे चलो हे माली अम तो कहता है कि नहीं मैं इसले निकरा कि सेप्रेट परस्नाईटी में तव से लोन लिया बटनों नका पॉर्टे कि नहीं कोड वर्डिक्ट हूं वर्डिक्ट कि दिन सारी और काता है दिन साब लीगल एंटिटी एंटिडी के concept apply करने के लिए कहा जिन साने बट कोड ने कहा कि separate legal entity का concept नहीं आएगा क्योंकि आपने एक ऐसी company बनाई है जिसका नहीं कोई business है और जो इसकी investment हुरे जो interest मिल रहा है वो आप as a loan ले रहे हो अपने ही company से आप loan ले रहे हो तो इसका simple सा मतलब कि आप tax की चोरी कर करने के लिए अपनी चार company incorporate करें तो यहां separate legal entity को नहीं माना कोड़ने कोड़ने lifting of corporate will apply किया यहां पर lifting of corporate will apply किया अब हमने देखा क्या था सर दिन से दिन सवा मैंने जी जो था वो एक वैल्दी मैं था बहुत पैसे वाला आदमी था उसको उसने क्या गाम करा उसने चार company बनाई चार कंपनी इंकॉर्पेट कराई वन टू त्री फॉर इंकॉर्पेट करें च चार कंपनी अब उस चार कंपनी के नहीं कोई business था और नहीं कोई capital बस वो capital वो थी जो दिन सा मैनेग जी इंवेस्ट कर रहा था ठीक है कंप्रियन एंवेस्ट करा investment के रूप में कंपनी को return में मिला dividend मिला और interest मिला अब interest जो जा रहा था वो सिधर कंपनी के account में जा रहा अ अब कंपनी के एकंट से कंपनी से दिनसा मैनेग जी ने क्या करा वो लोन की रूप में लिया लोन की रूप में लिया और नहीं को लून कभी रूपेइमेंटकरा कंपनी को नहीं कंपरी को कभी रिपेइमेंट करा तो सिंपल सी वात उसने टेक्स चोर ही करें यहां पर क्योंकि लोन लिया थे लोन भाई दो दो लोन दो नहीं वो लोन दे रहे तो इस वज़े से और उन्होंने दिन समय रिख जिने करने के लिए कहा बट कोटने नहीं माना उन्होंने लिफ्टिंग औफ कॉर्पेट वील का यूज करा और सच्चाही देखिए और टैक्स जो लाइबल था दिन समय रिख जिए उसके लिए टैक्स इंपोस करने के लिए कहा यू आप लूए विडियो प्लीज सब्सक्राइब चैनल थांक यू वाचिंग जाए इंद तो